जहिंद बच्चों कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छे होंगे जितने भी बच्चे सैनिकी स्कूल जवार नवोदे विध्याले ये किसी भी एग्जाम की तियारी कर रहे हैं तो हमारे इस चैनल पर एक सरीज स्टार्ट हो चुकी है हर दिन कुछ न कुछ वीडियो मिलेंगी कभी जवार नवोदे विध्याले को टारगेट करके कभी All India Senni की स्कूल को टारगेट करके और कभी UP Senni की स्कूल को टारगेट करके तो देखे अभी जो मेरी last class गई थी उसमें मैंने जवार नहोदे विध्याले को टार्गेट करके एक चैप्टर के 5 कुश्चन कराई थे आज मैं आप सभी को सैनिक स्कूल एक्जाम को टार्गेट करके डारेक्सन और डिश्टेंस के 5 कुश्चन कराने वाला हूँ और आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से आपको कुश्चन को सॉल गरना है विध कॉंसेप्ट 5-7 मिनट में पूरा चैप्टर आपको केलियर हो जाएगा इसी तरीके से यह स्रीज हमारी रेगुलर रहेगी आप भी कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको यह हमारी स्रीज कैसी लगती है चैप्टर का नाम है डारेक्शन और डिश्टेंस अगर मैं सबसे पहले बात करता हूँ डारेक्शन की बेसिकली जो डारेक्शन है हमारी चार होती है अगर हम बात करते हैं तो चार हमारी सब डारेक्शन भी होती है तो आप कहेंगे सर सब डारेक्शन क्या होती है हमारी तो यह हमारी सब डारेक्शन होती है जिसे नोर्थ और इस्ट के बीच में क्या हो जाएगा नोर्थ इस्ट हो जाएगा, नोर्थ और वेस्ट के बीच में क्या हो जाएगा, नोर्थ वेस्ट हो जाएगा, साउथ और वेस्ट के बीच में क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट, साउथ और इस्ट के बीच में क्या हो जाएगा, साउथ इस्ट, तो मैंने क्या बनाई, चार sub direction मनाई आप से भी को एक पॉइंट केलियर हो गया तो लेकिन अभी हमें sub direction का काम बिलकुल नहीं है अभी केवल हमें direction से ही हमें काम है और एक एक point को समझेंगे जैसे अगर suppose गरो आपका face कहा है आप north direction में देख रहे हैं आपका face इस north direction में है आपने क्या किया इस north direction के आपने right turn लिया तो इस north direction के जब आपने right turn लिया तो आप किस direction में चलेगे अब आप east direction में चले गए तो सहीं वैसे ही अगर हम बात करते हैं east के अगर आप right में जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा साउथ मिलेगा और साउथ के राइट में जाएंगे वेस्ट मिलेगा और वेस्ट के राइट में जाएंगे आपको क्या मिलेगा नोर्थ मिलेगा तो यहां से आपको बता चल गया कि यह हमारा पैटर्न होता है N E S W क्या होता है जी N E S W हमारा pattern होता है North East South West अगर आपको पूछा जाए कि अगर आपका face कहां है East direction में है और आपको पूछा जाए कि East के right जाना है तो East के right जाएंगे आपको South मिलेगा East के left जाएंगे तो North मिलेगा कहने का मतलब यह है आपका face किसी भी direction में हो आप क्या जा सकते हैं उसके left या right में जा सकते हैं इतना point clear हुआ चलिए अब मैंने क्या किया मैंने आपसे क्या बताया N E S W यह हमारा एक pattern होता है यह North के right में East है East के right में South है South के right में West है अगर हम बात करते हैं तो West के left में South है South के left में East है East के left में क्या है जी North है ठीक है clear हुआ यहां तक अब मैं आपसे question करता हूँ छोटा सा और आपको समझाने की कोसिस करता हूँ जैसे suppose गरो मेरा face North direction में था मैंने एक बार क्या किया left और एक बार मैंने क्या किया right तरन लिया मेरा face कहां था suppose करो मेरा face North direction में था और मैंने क्या किया एक बार मैंने left तरन लिया एक बार right तरन लिया practically मैं आप सभी को दिखाता हूँ जैसे मैं अभी North की तरफ देख रहा हूँ मैंने क्या किया North से मैंने right तरन लिया पिर मैंने क्या किया, left turn लिया, तो इसका मतलब मेरा face कहां आगया, आपको बता है कि जहां मेरा फैले face था, अब मेरा face उसी direction में आ गया, तो इसका मतलब यह होता है, कि जब भी आप north में देख रहे थे, या किसी भी direction में देख रहे थे, एक बार left लिया एक बार right लिया तो आपका face उसी direction में आजाएगा फिर से जहां पहली direction में था clear है चलिए तो अब यह आपको clear हो गया कि left और राइट क्या हो जाते हैं कट जाते हैं लेकिन यहां हमने बोला कि आपका face north direction में था एक बार left टन लिया एक बार right के राइट जाना है तो हमारा पैटर्ण क्या होता है एनियस डबलू होता है और हमें क्या गरना है नोर्थ के राइट जाना है तो नोर्थ के राइट जाना है तो नोर्थ के राइट क्या हो जाएगा इस्ट हो जाएगा नोर्थ के राइट क्या हो जाएगा इस्ट हमारा हो ज लेफ्ट बच रहा है उसी डारेक्शन में हमें क्या कर लेना है अब इसी कॉंसेप्ट से रिलेटेड कैसे कैसे कुश्चन्स आपके एक्जाम में बनते हैं उनको ध्याम से देखेंगे जैसे मैंने आपके सामने कुश्चन लिया जो कि सैनिक स्कूल 2021 के एक्जाम में यह और कितना गया किलोमेटर गया किसी डारेक्शन में जा रहा है तो सभी जानते है आप सभी जानते है ऐनोंट है Ne H w हमारा पैटर्ण होता है हमें South के दो बार लेफ्ट जाना है South के पहली बार लेफ्ट जायेंगे East और दूसरी बार लेफ्ट जायेंगे किया हो साइगा North it means अब उस जो व्यक्ति जो face है वो कहां है north direction में है यहां दो बार left बोल रहा था तो दो बार left चलेगे एक बार बोले एक बार चले जाएंगे तो यहां आपको कोई भी किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आने वाली है अब ऐसा ही मैं एक और question आपको करवाता हूँ ध्यां से देखेंगे इस question को read करेंगे इस question में बोला गया क्या है आप भी video रोकर आप इस question को solve करिए तो इस question में बोला गया था आप से कि राहुल ने चलना start किया तो राहुल जो जा रहा था किस direction में जा रहा था भई वो east direction में जा रहा था तो आपने क्या कर दिया जी East लिख दिया उसके बाद क्या हुआ उसने क्या किया East में वो चल रहा था उसने क्या किया राइट टन लिया और फिर से उसने चलना ही स्टार्ट कर दिया आपसे पूछा जा रहा है in which direction is he heading now वलब किस direction को वो face कर रहा है अब वे किस दिसा में चल रहा है तो जब भी ऐसा question आएगा कुछ नहीं करना है East के क्या जाना है राइट जाना है East के राइट जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा तो आप कहेंगे सर पैटर्न होता है हमारा कौन सा N E S W होता है East के राइट जाएंगे तो हमें क्या मिलेगा South मिलेगा तो option number C is the right answer क्या हो जाएगा option number C is the right answer समझ में आया आगे बढ़ते हैं एक और question करते हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा overall जैसे ये question है ये RMS में पूछा गया था जिया भी स्टूडंट देख रहे हैं ध्यौन से देखेंगे और समझने की कोईसिस करेंगे और जानने की कोईसिस त्यों में ये question RMS में आया है इस question कo solve करने पिरसे हमने question को read गया और हमें पता चल गया कि जो पिया का जो face था वो किस direction में था भई, south में था, तो आपने हैं क्या कर दिया, south लिख दिया, then उसने क्या किया, उसने left turn लिया, then उसने क्या किया जी, left turn लिया, और उसके बाद 3 मिटर गया, after this, c turns to the right, फिर उसने क्या किया, right turn लिया, अब आप से पूछा जा रहा है, in which direction, c is facing अब उसका face किस दिसा में है, तो मैं question को कैसे solve करूँ, मैं देखे, वो पहले south में था, अब उसने क्या किया, एक बार left लिया, और फिर से क्या लिया, right turn लिया, अब आप से face पूछा जा रहा है, किस दिसा में है, तो हमें क्या करना है, right और left को cut कर देना है, पहले भी face हमार और final direction आप से पूछे जाएगी, तो आप उस question को easily solve कर लेंगे, एक और question आपकी screen पर है, इसे solve करते हैं, इस question में पूछा गया था, क्या पूछा गया था, अभी हम से देखेंगे, कि a person is going towards north, एक वेक्ती जो था, किस direction में जा रहा था, north direction में जा रहा था, तो आपने क्या कर किया जी, वहां से right turn लिया, क्या किया जी, उसने वहां से right turn लिया, और वो 50 मीटर गया, again he turns, क्या है भई, left, again उसने क्या किया जी, left turn लिया, in which direction is he walking now, ठीक है, तो एक बार right और एक बार left, तो यह तो right तो था ही था, मैंने क्या कर दिया left, अब मुझे क्या करना है, left और right को कट करना है, पहले भी face north में था, तो अभी भी face कहां आजाएगा, north में ही आजाएगा, it means this question का right answer क्या हो जाएगा, यह यहाँ पर English में, Hindi में थोड़ी सी mistake है, तो यहाँ पर क्या आजाएगा, north हमारा क्या हो जाएगा, right answer हो जाएगा, ठीक है, तो I hope आपको जो यह 5 question मैंने बताएं हैं, आपको समझ में आगे होंगे, तो ऐसे ही trick जानने के लिए, informative video जानने के लिए, concept जानने के लिए, आप channel को subscribe परेंगे, और हमारे crash post में जुणने के लिए, HD compass का जो app है, इसे आप play store पर जाकर क्या करेंगे, download कर लेंगे, इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी जानकारी लेनी है, हमारे किसी भी course में admission लेना है, तो आप इस number पर क्या कर सकते हैं, call कर सकते हैं, कैसा लगा यह concept और इस तरीके का अगर question आएगा, तो क्या आप कभी गलत करेंगे, आप उसे कभी भी गलत नहीं करेंगे, तो मैं मुलाकात करूँँग आपसे फिर next ऐसे ही तरीक के, एक और वीडियो के साथ, भाई भाई टेक केर, अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ते रहें, जैहिन जै भारत